प्रवाद करें आपकी दोस्त नायरा उन्हीं के लिए आज कुछ ऐसे टिप्स लेकर आई हूँ जो लड़कियां मेकप करना पसंद नहीं करती हैं और बिना मेकप के ही सुन्दर दिखना चाहती हैं क्योंकि यदि आपका खान पान अच्छा रहेगा तो आपका डाइजेस्टिस सिस्टम अच्छा रहेगा शरीर के अंदर ब्लड सर्कूलेशन बैटर रहेगा जिसकी वज़े से शरीर के अंदर खून ये कमी नहीं होगी और आपके चहरे पर रौनक नजर आईगी टिप नमबर टू अपने आपको हाइडरेट रखना बिलकुल न भूलें यदि आप चाहती हैं कि आप बिना मेकप के हमेशा सुन्दर दिखाएं दें तो आपको करना केवल इतना है कि रोजाना आपको 6-8 ग्लास पानी पीना है जी हाँ यकीन मानिये कि किसी भी फैरनेस क्रीम किसी भी प्रकर्तिक नुस्के से ज्यादा पानी आपकी सेहत को और आपकी तुचा को चमकदार बना सकता है यदि आप रोजाना 6-8 ग्लास पानी पीती हैं तो आपको किसी भी फैरनेस क्रीम की जरूरत नहीं बढ़ेगी टिप नमबर 3 तुचा की परत को उतारना यानि की एक्सफॉलियेट करना वेकप करने की वज़े से कई बार हमारी तुचा काली बढ़ जाती है या फिर उस पे धाग दब्बे उबर आते हैं जिसे बूर करने के लिए हमें सब्था में कम से कम एक बार अपनी चहरे को एक्स्फॉरियेट जरूर करना चाहिए आपने किसी भी अच्छी डॉक्तार के पास जाकर या फिर किसी से अच्छा परामर्ष लेकर आप अपनी स्किन को एक्सॉलियेट कर सकते हैं Tip No.4 है Toner का इस्तिमाल करना Exfoliate करने के बार तुचा के रोमचिदर बड़े हो जाते हैं और उनके अंदर धूल मिट्टी ज्यादा मात्रा में जमा हो जाती है तुचा के रोमचिदरों को छोटा करने के लिए आप रोजाना Toner का इस्तिमाल कर सकते हैं ऐसा करने से ना केवल गंदगी आपके चहरे से दूर होगी बलकि रोमचिदरों में और तुचा के अंदर कसावट भी आएगी Tip No.5 मॉस्चिराइजर का इस्तिमाल करें आज कर मॉस्चिराइजर ना केवल सर्दियों की जगा बलकि गर्मियों में भी यूज में लाया जाता है मॉस्चिराइजर का काम होता है हमारी तुचा को मुलायम बनाये रखना और उसे 24 घंटे सुरश्या प्रदान करना आप रोजान अपनी चहरे पर और अपनी बॉड़ी पर मॉस्चिराइजर का प्रयोग लगा कर भी बिना मेकप की अपने आपको सुन्दर दिखा सकती है सो फ्रेंट्स ये थे कुछ ऐसे तरीके जिनका इस्तेमाल करके आप बिना मेकप की अपने आपको सुन्दर दिखा सकती है मेरी ब्यूटी और हैलसे रिलेटीड वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए तक तक मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ